हेलो दोस्तों, welcome to GearFliQ. अगर कोई ultimate affordable adventure tourer motorcycle है तो वो है KTM 390 adventure. 390 adventure जो है ये एक फेवरेट बाइक रही है बहुत सारे एंथुजियास्ट की जो एडवेंचर टूरिंग करते हैं, जिन्हें बहुत सारा घूमना पसंद है और ऑफ रोडिंग भी करना पसंद है, उनकी ये फेवरेट बाइक रही है क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में आपको इस बाइक में बहुत कुछ मिल जाता है। 390 Adventure अब अपग्रेड हो गई है, एक नया वेरिएंट आया है इसमें जो है SW। अब SW का मतलब है स्पोक्ड व्हील्स। स्पोक्ड व्हील के साथ ये अब आई है, जो पहले अवेलेबल नहीं थी, पहले ये सिर्फ अलॉय व्हील्स के साथ आती थी। और बहुत लोगों का ये कहना था कि अगर आपको एक्सट्रीम ऑफ रोडिंग करनी है तो अलॉय व्हील्स बहुत सूटेबल नहीं होते हैं, because बहुत सारे बहुत जो अलॉय व्हील्स होते हैं ये बहुत रिजिड होते हैं और स्पोक व्हील्स में आपको थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है और व्हील ब्रेकेज के चांसेस भी नहीं होते हैं। तो इसीलिए अब इसमें स्पोक व्हील्स इंट्रोड्यूस हुए हैं। उसके साथ साथ और भी कुछ बदलाव हुए हैं, ये क्या चेंजेस हैं और क्या इंप्रूवमेंट्स और एडिशंस हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए GearFliQ को एंड कीप वॉचिंग। तो 390 Adventure के जो बेसिक्स हैं वो चेंज नहीं हुए हैं, जो डिज़ाइन है वो एग्जैक्टली वही है और जो आपको ये लुक मिलता है फ्रंट का ये भी सेम है, हेडलैम्प्स में कोई चेंज नहीं हुआ है, जो इसका वाइज़र है वो भी चेंज नहीं हुआ है, the knuckle guards are the same, mirror are the same, बाकी कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। कलर थीम भी सिमिलर है। यहाँ पे आपको रेडी टू रेस का एक स्टिकर दिख जाता है, बहुत प्रोमिनेंटली दिखता है। बाकी कुछ चेंज नहीं हुआ है। जो चेंज हुआ है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैंने मेंशन किया कि अब इसमें जो SW version है इसमें स्पोक्ड व्हील्स आते हैं। जो साइज़ है वो ये सेम है, फ्रंट में 19 और पीछे 17। और एक ख़ास बात इन व्हील्स की ये है कि ये पूरी तरह से स्टील के नहीं है, जो इसका रिम है ये एल्यूमिनियम का है, लेकिन जो स्पोक्स हैं वो स्टील के हैं। तो इससे ये होता है कि जो ओवरऑल वेट है व्हील का ये रिड्यूस हो जाता है and this is of course beneficial. इसका जो फ्रंट टायर है ये 119 19 सेक्शन का है, मेटजेलर का टायर है, soft compound, very good grip. लेकिन ड्रॉबैक एक है कि इसके अंदर आपको ट्यूब मिलेगा, ये ट्यूबलेस नहीं है। ऑफकोर्स टायर जो है ये ट्यूबलेस है, लेकिन क्योंकि ये स्पोक्ड व्हील्स है इसके अंदर ट्यूब डाला हुआ है। तो अगर कभी आपने कोई पंचर एनकाउंटर किया तो ड्रॉबैक यही है कि पूरा व्हील आपको ओपन करना पड़ेगा ट्यूब निकालने के लिए, उसे रिपेयर करने के लिए। इसमें पीछे 130 80 17 सेक्शन का टायर आता है, वही मेटजेलर का टायर है। और ये स्पोक्स व्हील्स होने की वजह से जो लुक है इस मोटरसाइकिल का ये अब और भी ज़्यादा पर्पसफुल हो गया। अब ये प्योर एडवेंचर मोटरसाइकिल लगने लग गई है। अब इसमें जो ब्लॉक पैटर्न दिया हुआ है ये बेसिकली ऑन ऑफ रोड है और ऑन रोड परफॉर्मेंस और ऑफ रोड परफॉर्मेंस दोनों के लिए ये सूटेबल है। 14.3 लीटर्स की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है और इसकी जो सीट है ये काफ़ी लंबी है और राइडर पिलियन दोनों के लिए जगह इसमें काफ़ी है, लेकिन एक इशू ये है कि इसकी जो सीट है ये बहुत लॉन्ग आवर्स की राइडिंग में आपको शायद थोड़ा थोड़ी सी हार्ड लगेगी और इस पर आपको थोड़े से मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे या फिर एक जेल माउंटेड सीट अगर आप इस पर लगाएं तो आपके लॉन्ग आवर्स की राइडिंग के लिए ये और भी ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाएगी। वैसे शॉर्ट राइड्स के लिए, सिटी में राइडिंग के लिए ये कोई दिक्कत नहीं देती है, बट बहुत लॉन्ग आवर्स अगर आप चला रहे हैं तो शायद इस पर आपको थोड़ी सी दिक्कत हो। अब इसकी सीट हाइट जो है ये बहुत ज़्यादा है, 855 mm की इसकी सीट हाइट है और आप देख सकते हैं कि मैं जब पैर नीचे रख रहा हूँ तो मेरे टोज़ पे ही मैं इसे टच कर पा रहा हूँ, तो काफ़ी टॉल है ये। ये शॉर्ट राइडर्स के लिए एक ड्रॉबैक भी है और इसका ग्राउंड क्लियरेंस जो है ये 200 mm का है। लेकिन सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है अब जो 390 adventure में आ गया है वो है एडजस्टेबल सस्पेंशन। फ्रंट और रियर दोनों एडजस्टेबल हैं और ये एक बहुत ही डिज़ायर्ड फीचर था जो बहुत सारे एंथुजियास्ट को चाहिए था। फाइनली KTM ने इसे इंट्रोड्यूस कर दिया है और अच्छी बात यह है कि इसके फ्रंट शॉकअप्स को एडजस्ट करना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। यहाँ पे आपको दो स्विचेस दिए हुए हैं जिसे आप क्लिक कर सकते हैं, one is for compression, one is for rebound, और आप अपने राइडिंग के हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इसे एडजस्ट करना बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको ऐसे क्लिक करना है, आपके सेटिंग आपको जो चाहिए। इसमें 30 क्लिक्स आते हैं ऑन आइदर साइड और अगर आप इसे 15 क्लिक्स पे रखें तो 15 क्लिक जो है ये स्टॉक जिस तरह से बाइक आती है कंपनी से वो है, जो कि मीडियम सेटिंग है। इसे आप ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो बस आपको ऐसे क्लिक करना है और कम करना है तो ऐसे क्लिक करना है। अब इसका शॉकअप जो है फ्रंट का, ये वही शॉकअप है, 43 mm का अपसाइड डाउन फोक है ये, और इसका जो ट्रैवल है, जो फ्रंट सस्पेंशन का ट्रैवल है, ये 170 mm का है। लेकिन अब एडजस्टेबिलिटी आने की वजह से इसके परफॉर्मेंस में बहुत फ़र्क पड़ गया, क्योंकि आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं आपके हिसाब से। अगर आप ऑन रोड राइडिंग कर रहे हैं, रोड पे चला रहे हैं, टूरिंग कर रहे हैं, तो आप थोड़ा स्टिफ रख सकते हैं फ्रंट सस्पेंशन को, जहाँ पे आपको जो कॉर्नरिंग एबिलिटी है ये बेटर हो जाती है। लेकिन अगर आप ऑफ रोड कर रहे हैं तो आपको सेटिंग आप चेंज भी कर सकते हैं, थोड़ा सा सॉफ्टर कर सकते हैं ताकि आपको डैम्पिंग रिबाउंड थोड़ा ज़्यादा अच्छा मिले। पीछे इसमें मोनोशॉक आता है और इसमें भी आपको टेन स्टेप्स का प्री लोड एडजस्टमेंट मिलता है और 20 क्लिक्स का आपको रीबाउंड एडजस्टमेंट इसमें मिल जाता है, विच इज़ वेरी बेनिफिशियल. जो पीछे के शॉकअप का ट्रैवल है ये 177 mm का है। अब इसके एग्जॉस्ट में कोई चेंज नहीं हुआ है और ये B S six phase two compliant भी है, लेकिन इसके एग्जॉस्ट नोट में कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है। ना ये बहुत ज़्यादा लाउड है, ना बहुत ज़्यादा मेलो है। This is pretty well balanced. अब इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये सेम है, टी एफ टी स्क्रीन, और ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है। इसमें अपडेट्स भी लेटली आए हुए हैं। यहाँ पे स्पीडोमीटर है, टैकोमीटर आपको यहाँ मिल जाता है, फ्यूल गेज भी है, टेम्परेचर गेज यहाँ पर है। यहाँ पे आपको वाइल्ड राइडिंग आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि आप किस मोड में राइड कर रहे हैं, राइडिंग मोड जो आते हैं इसमें। अब यहाँ पे दिख रहा है कि ये स्ट्रीट मोड पे है, ABS जो है ये रोड पे है, ऑफ रोड ABS नहीं है। इसमें आप जो रियर ABS है उसे स्विच ऑफ भी कर सकते हैं और ट्रैक्शन कंट्रोल जो है ये ऑन है, यहाँ पे आपको ये डिस्प्ले हो जाता है। लेफ्ट में आपको ट्रिप की जानकारी मिल जाती है, ट्रिप मीटर है, ट्रिप टाइम, डेट, बैटरी का वोल्टेज क्या है और एक डिजिटल क्लॉक। यहाँ पे टेल टेल लैंप्स दिए हैं, तो इसमें कोई चेंज नहीं है। This is as informative as ever. And आपको इसमें डे एंड नाइट मोड भी आ जाता है। रात को अगर आप चलाएं तो ये जो स्क्रीन है अभी वाइट दिख रहा है, ये डार्क हो जाता है, ब्लैक हो जाता है बैकग्राउंड। इसकी इन्फॉर्मेशन को आप ऑन the go toggle कर सकते हैं और यहाँ से आपको आप मोड चेंज कर सकते हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल चेंज कर सकते हैं, सारी सेटिंग्स है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको इसमें मिल जाती है। इसके TFT screen के नीचे यहाँ पे 12 वोल्ट्स का पावर सॉकेट मिल जाता है और ये अच्छी बात है कि इसमें सिर्फ USB नहीं दिया गया है, USB आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं विथ एन अडेप्टर। और इसका फ़ायदा ये है कि अगर आपको कभी टायर इन्फ्लेटर या कुछ और यूज़ करना है तो इसमें लगा के आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। This is quite helpful. इसके ब्रेक और क्लच लीवर्स में आपको एडजस्टमेंट मिल जाता है और आपके प्रेफर्ड रीच के हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इस इंजन के साथ आपको 6 स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है और इसके जो गियर शिफ्ट्स हैं ये भी बहुत स्लिक हैं। ब्रेक्स में कोई चेंज नहीं है, ब्रेक्स are same. Front में आपको 320 mm का डिस्क मिलता है और पीछे इसमें 230 mm का डिस्क मिलता है डुअल चैनल ABS के साथ। इसमें जो पहले फीचर्स आते थे वो अब भी इंटैक्ट है, जैसे राइड बाय वायर इसमें आता है। मैंने जैसे पहले बताया कि राइडिंग मोड इसमें अलग अलग आते हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल है, इसमें क्विक शिफ्टर भी आपको मिलता है जिसकी वजह से राइडिंग और भी आसान हो जाती है। और साथ में कॉर्नरिंग ABS की वजह से आपके हाई स्पीड राइडिंग के लिए आप जब टूरिंग कर रहे हो तो ये बहुत हेल्प करता है। साथ में इसके स्लिपर क्लच भी है जिसकी वजह से आपकी जो हार्ड ब्रेकिंग है कॉर्नरिंग के समय उसमें ये बहुत हेल्प करता है। इसका जो इंजन है ये सेम है, 373 सीसी का इंजन है और इसमें 43.5 PS का पावर आता है जो 9000 RPM पे आता है और इसमें 37 Nm का टॉर्क मिलता है जो 7000 RPM पे आता है। ये एक हाई रेविंग बाइक है, हाई कंप्रेशन बाइक है। बोर और स्ट्रोक जो है इसका 89 इंटू सिक्सटी एम एम का है। और जब इसे राइड करें तो आपको एक चीज़ ज़रूर फील होगी कि इसमें जो बॉटम एंड टॉर्क है ये इतना नहीं है जितना आप एक्सपेक्ट करते हैं। आपको थोड़ा सा रेव करना पड़ता है इंजन को to get the best performance. तो आपको 4000 RPM के ऊपर बहुत अच्छा पावर मिलता है, बहुत अच्छा टॉर्क मिलता है और इसका मिड रेंज और टॉप एंड जो है ये बहुत ही अच्छा है। And this is particular suitable अगर आप टूरिंग कर रहे हैं, हाईवे राइडिंग कर रहे हैं तो इसका जो परफॉर्मेंस है ये आपको बहुत खुश कर देगा। वहीं अगर इसकी हैंडलिंग की बात करें तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ऑन रोड परफॉर्मेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। This is fantastic. जो इसकी हैंडलिंग है, हाई स्पीड स्टेबिलिटी है, ये आपको बहुत ही कॉन्फिडेंस भी देती है। और जिस तरह से इसका ब्रेकिंग का परफॉर्मेंस है ये भी ऑफकोर्स चेंज नहीं हुआ है and this is as good as ever. अब एक दिक्कत मुझे ज़रूर महसूस हुई जो 390 adventure में पहले भी थी, जो इसका वाइज़र है ये काफ़ी शॉर्ट है, जिसकी वजह से आपको विंड ब्लास्ट भी काफ़ी आता है और हेलमेट के अंदर जो विंड नॉइज़ है वो आपको काफ़ी महसूस होती है। इसका वाइज़र अगर थोड़ा और टॉल होता या एडजस्टेबल होता तो ये और भी अच्छी बात होती। अगर आप ऑलरेडी 390 Adventure यूज़ कर रहे हैं और आपको ये एडजस्टेबल सस्पेंशन चाहिए तो गुड न्यूज़ ये है कि आप रेट्रोफिटमेंट कर सकते हैं या आपके बाइक में भी फिट होना पॉसिबल है। एंड ऑफकोर्स जो स्पोक व्हील है ये भी आप फिट करा सकते हैं। KTM 390 Adventure SW की जो एक्स शोरूम प्राइस है ये 3.61 लैक्स है। अब बहुत सारे जो एंथुजियास्ट थे जिन्हें ये सारे फीचर्स चाहिए थे जैसे कि स्पोक व्हील्स और एडजस्टेबल सस्पेंशन, ये अब इसमें आ गया है finally, so that is good news. और अगर आप एक्सट्रीम ऑफ रोडिंग करना चाहते हैं और अपने हिसाब से बाइक को ट्यून करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल सस्पेंशन की मैं बात कर रहा हूँ, तो आप ये अब कर सकते हैं। ये एक ट्रू ब्लू एडवेंचर बाइक अब हो चुकी है। और आपको ये बाइक कैसी लग रही है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आप ऑलरेडी KTM 390 adventure चला रहे हैं तो आपका एक्सपीरियंस क्या है ये हमारे साथ शेयर कीजिए, और क्या आप ये चेंजेस अपने बाइक में चाहेंगे या नहीं ये भी हमें ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, GearFliQ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जब भी बाइक चलाएं सेफली चलाएं, हेलमेट ज़रूर पहनिए।